अब देखें दरावत फैमिली व्लॉक्स तो आप सब लोग कैसे उम्मीरों भी बहुत बढ़िया होंगे और स्वास्त होंगे और मैं बहुत बढ़िया हूँ और टाइम हो रहा है रात का तो मैंने का चलो आज आपके साथ मैं अपनी रेस्पी शेयर करती हूँ कडाई पनीर क करते हैं तो मैं आज वही शेयर करने आई हूँ आपको तो आज पूरे दिन वीजी थी केशव के आड़मेशन के चक्कर में क्यूंकि आज उसका फॉंग वगेरा सम्मेट करना था तो उसका टेइस तारी के चौपिस तारी को उसका टैस्ट है फिर तो इससी वज़े से लग atif है और फ्रैंड्ट्स है टामाटर में चार ये पांच झीञे थे आसमें ठोड़ा काज्ग बइज ब्रक्रींड कetics kis diனya नाय औरsite the शाथ करते मेरा काफी करंभ हो चुका है तो स्टार्ड करते हूं तो सब्से पहले में चालotion के इसको थोड़ा ख़लका साल को बूलने के बाद में डाल है डालका पियाच ज्यादा यह पकाएंगे को अजुछ को रखेंगे द्हीमा इयुछ पकाएंगे रिक्तार गेल्स. सिमुला मिर्चο यो मने लंमे--lungs काट देते हैं इस साइज में लंमे-लंमे साइज मोटे हैं दोनों चीजते प्याज भी और सि मेला मिर्च भी अर्वो पकाइनगे सिम्ला मिज में पहले डाल दे तो वह ज़्दी कल जाती है तो एक पहले मेरे प्यार डाला आफेस के बास सिम्ला मेज डाली डाली अब डोनों को हलका पकाएंगे थोड़ा में ढग दूँगी एक मिनट के लिए बस या दें नहीं पक जाएंगी हो हलका मतलब कच्छा बन भी तो बस हलका बोनने के बाद मैं इसको अब निकाल लो गूँख तो इसके निक पहले निकाल देती हूं में सारे को इसके बाद इसी कड़ाए में मैं तेल डालूंगी तड़का लगाने के लिए और सबसे पहले मैं डालूंगी फिर दुबारा धनिया जीरा और थोड़ा तेज पत्ता जो मैं तीन प्याज काते थे मीडियम साइज के बरी कटिंग में वह डालूंगी अब इनको अच्छी तरह प्याज हो गया है मेरे गोल्डन ब्राउन अब डालूंगी लसनद्रका पेस्ट तो प्याज हो गया है मेरे गोल्डन ब्राउन अब डालूंगी लसनद्रका पेस्ट दो चमच बड़े चमच बड़े चमच बड़े चमच बड़े चमच डाले हैं अब लस इनको अच्छी त तो लोग अच्छी तरह मिलाएंगे पर हलका सा पानी डालूंगी ताकि मसाला नीचे जले ना इनको अच्छी तरह मिलाने के बाद तिसके बाद मैं डालूगी टमाड़ चले के साथ बेचा इसके बाद मैं अपी अच्छी तरह बुणने के बाद मैं आप डालूँ तो बस आप तो बस बुड़ चले के साथ मिलाएंगे मसाला मिलने के बाद मैं डालोंगे धनिया पाउडर दो जम्मच नमक स्वाधन उसार इनको अच्छी तरह मिलाएंगे फिर मिलाने के बाद सारे मिलाने के बाद मैं डालूंगे देगी मिर्च दो चम्मच देगी मिर्च से भी काफी अच्छा कलर आ जाता है इनको भी अच्छी तरह मिला लेंगे मसालों के साथ मसाले के तो थोड़ जराई पकने देंगे मसाले को मैं पकने दूंगी एक दुमिनियर तक भ्यामा पिसा तुमाटर से पानी डाल के बादा जले अलसाला चितरा पक जाए अची तरह में इसको ठग दूँगे वीज़ वीज़ देखते ने देखते भी रहूंगी मसाला पकाएं कि निपका और आज को दीमियाच में पकाऊंगे मसाला मेरा रेडी हो चुका है ये दिखिए साइडों में तेल छोड़ती है मसाले ने आपको दिखाती हो नहीं अच्छ तो सबसे पहले में डालूँगी प्याज और सिम्ला मिर्च जो मैंने अच्छी तरह मसाले में मिलाएंगे तो एक हार्च से कैमरा पकड़ रखा है और एक हार्च से मिला रही है तो काफी हेल रहा है कैमरा मेरा प्रेंड्स पर बस इसको मिलाने के बाद मैंने ढख दिया था और दिखाया है और यह देखा कि अच्छी तरह पक चुका है तो अब इसके बाद डालूँगी पनीर पनीरों को भी टालूँगी अलके हाथ से हिलाना ताकि पनीर की क्यूब्स तूटे ना पर अजीब से हो देखाया है तो एक बार्ट बाद तो उसके बाद इसतरीके से एक प्रड़ी मेद डीग पनीरों काई आप पताला केसा लग रहा है दिखने में बचान के लिए पानीर की जो मैंने आपके साथ शेयर करी अगर पसंद आई हो तो से लाइक शेयर और कमेंट जरू करना फ्रेंट्स कमेंट करके आप मुझे बताना की कैसी लगी आज जो मैंने कडाई पनीर डाल दाल दिया तो खाप अच्छा लग रहा है अब बस अब आपके साथ वही शेयर करी पस आज व्लॉग तो बनाने पाई मैंने बताया आपको लिकेश्व का आज पाउम अगेरा भरा था तो इसमद्दे से व्लॉग निमाई तो फिर अपना तो फिर मैं आज का व्लॉग करी हैं और कर तो फिर कल मिलेंगी अच्छी बघब का व्लॉग कर अज जरका टहें ज्लॉग कर ट्हिकर दो की श्यां जरका श्कler को ओिर मैंने के डिके वी शर बक्वेंगा के व्लॉग मिलेंगी इसमद्दे शोरी भंगें तो साथ एक रहरका रटर पॉर झारण का यार साथ नहीं ह। Jessicaettre कूं आ